नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ साक्षी और आप देख रहे हैं next9life. आज की वीडियो में हम बात करेंगे अमिताभ बच्चन की। आप सभी जानते हैं अमिताभ बच्चन 79 इयर्स के हो चुके हैं, लेकिन इस बीच उनके काम को लेकर लगातार वो चर्चा में रहते हैं। फैंस उनको बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, एक इंस्पिरेशन उनसे मिलता है, एक मोटिवेशन अमिताभ बच्चन जी से मिलता है कि वो किस तरह से इस उम्र में होने के बाद भी एक्टिव होकर काम करते हैं, एक्टिव होकर अपने शो चलाते हैं, अपनी फिल्म्स बनाते हैं। यही सबसे बड़ी बात है, यही सबसे बड़ा मोटिवेशन होता है एक सेलिब्रिटी की ओर से कि आप इस उम्र में काम करते हैं तो दूसरे इंसान को भी जो है, चाहे वो किसी भी उम्र में है, उसे मोटिवेशन मिलता है कि हम पर इतना समय है, हम भी काम कर सकते हैं, हम क्यों ऐसे आलसी बनकर बैठे हैं। तो अमिताभ बच्चन से कई ऐसे फैंस हैं जो इस तरह का मोटिवेशन लेते हैं। लेकिन इसी बीच अमिताभ बच्चन के एक पोस्ट ने फिर से जो है उनको ट्रोल के चक्कर में डाल दिया। जी अमिताभ बच्चन कई बार अपनी कई पोस्ट को लेकर ट्रोल होते रहते हैं। इसी बीच अमिताभ बच्चन लगातार, आप सभी को पता है कि सोशल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं, कई पोस्ट अपलोड करते रहते हैं, अपनी फोटोज हो, नाती के साथ, बेटी के साथ, पोती के साथ वो फोटो जो है अपलोड करते रहते हैं। लेकिन इसी बीच अमिताभ बच्चन ने एक पोस्ट शेयर किया है जो कि कुछ फिल्म से रिलेटेड एक पोस्ट है, वो एक भगवान जी का पोस्ट है। लेकिन इस पोस्ट को पोस्ट कर जिस तरह से उन्होंने इस फोटो को पोस्ट किया है, कई फैंस उसको लेकर जो है खुशी मना रहे हैं, उनको जो है इस पे बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स कर रहे हैं। लेकिन इसी बीच ट्रोलर्स की कमी रह जाए ऐसा हो ही नहीं सकता। जी हाँ, फिर से एक ट्रोलर ने ट्रोल किया। ये ट्रोलर एक महिला है जिन्होंने अमिताभ बच्चन को उस पोस्ट पर कुछ ऐसी बात लिखी जिसका अमिताभ बच्चन जवाब देने से रुक ही नहीं पाए और अमिताभ बच्चन ने उस पर एक करारा जवाब दिया है, जहां पर वो भी सोच रही होंगी कि उन्होंने अमिताभ बच्चन को ऐसा क्या कह दिया। आपको हम बताएंगे कि आखिर उस महिला ने कमेंट क्या किया है। अमिताभ बच्चन इस पर कमेंट करते हुए महिला फैन ने लिखा, बुढ़ापे में सही भगवान की याद तो आई बच्चन सर, भला बिग बी चुप कैसे बैठते। महिला के इस कमेंट पर अमिताभ बच्चन ने भी करारा जवाब दिया, ममता अवस्थी और मैं कृतज्ञ हूं आपकी, 80 साल वर्षों से आप मेरी ईश्वर से प्रति भावनाओं को नापते रहे। इस कमेंट के साथ बिग बी ने दो हंसने वाले इमोजी भी शेयर किए और इस तरह से उन्हें करारा जवाब दिया जिससे उन्हें बुरा भी ना लगे। इस बीच अमिताभ बच्चन कहना चाहते हैं कि इतने सालों से आप ही तो देख रही हैं कि मैं क्या पूजा अर्चना कर रहा हूं। लेकिन इसी बीच को लेकर अमिताभ बच्चन चाहे कुछ भी डाले, और ये तो सेलिब्रिटी है, कुछ भी डाले या तो उन्हें प्यार भी बहुत मिलेगा और इसी के साथ ट्रोलर्स भी बहुत मिलेंगे और लगातार कई चीजों पर ट्रोल उनको कर दिया ही जाता है। वहीं अमिताभ बच्चन की बात करें, वो अपनी फिल्म की शूटिंग में बिजी हैं। इसी बीच नई फिल्म को लेकर भी एक्टिव रहते हैं, सोशल मीडिया पर अपलोड करते रहते हैं। वहीं आपको बता दें कि अमिताभ बच्चन के साथ साथ कई ऐसी चीजें भी हैं, जैसे उनकी पोती को लेकर या उनकी नाती को लेकर, किसी के भी काम को लेकर वो ज़रूर उस पर टिप्पणियां देते हैं, कमेंट्स करते हैं, चीज़ें समझाते हैं, बताते हैं और इसी के साथ लगातार अपने इंस्टाग्राम पोस्ट से, सोशल मीडिया से एक्टिव रहने के साथ साथ फैंस से भी बात करते हैं। और सबसे खास चीज़ फैंस को यही लगती है कि इस तरह से अमिताभ बच्चन जो है वो अपने फैंस के साथ कनेक्ट रखते हैं, क्योंकि वो भी जानते हैं कि फैंस को बहुत पसंद है कि आप उनसे कनेक्टिविटी रखें और जिस तरह से वो रिप्लाई कर देते हैं, फैंस से कमेंट्स में बातचीत कर लेते हैं, वो चीज़ काफ़ी खास भी लगती है। amitabh bachchan लगातार जो है चर्चा में बने रहते हैं। इससे पहले कई ऐसी चीजें हैं जिनमें वो चर्चा में बने रहे, जहां उनकी बहू यानी ऐश्वर्या राय कांस फिल्म फेस्टिवल में पहुंची, उस पर भी उन्होंने टिप्पणी की। कई ऐसी चीजें थी जहां उनको लेकर और रेखा को लेकर जो है सवाल उठते हैं और अभी भी उनको लेकर लगातार कई खबरें हैं जो सामने आती रहती है। लगातार ऐसी अपडेट्स हम आपके पास पहुंचाते रहते हैं उसकी और, और भी ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए next9life।